Welcome to BYJU's online learning classes. दोस्तों, आप लोगों का इस प्लेटफॉर्म पे बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग 16 अगस्त 2020 के समाचार पत्रों में से आपके लिए महत्वपूर्ण प्रश्न इसमें से निकालेंगे, जो कि आपके आगामी परीक्षा के दृष्टिकोण से यानी एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही लाभदायक सिद्ध हो सकता है। यानी जो आगे आने वाली परीक्षाएं हैं उनके लिए यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए, इसलिए एक एक करके हम लोग चर्चा कर रहे हैं। जैसा कि आप सबको अब पता चल चुका है कि हम लोग किस किस बात पर डिस्कस करते हैं, यानी international affair, national affair, sports section, awards, books, places, all important things जो कि आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो। तो इस तरह से एक एक करके आइए चर्चा करते हैं। तो राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय मामलों में पहला जो आज हमने लिया है वह है tribal health and nutrition portal. अब देखिए यहां पर सीधे आपसे प्रश्न बन जाएगा कि अभी हाल ही में यूनियन ट्राइबल अफेयर मिनिस्टर, सबसे पहला प्रश्न तो यही बन गया कि कौन है, अर्जुन मुंडा हैं, ये झारखंड से बिलोंग करते हैं। और दोस्तों आपको पता है कि वहां भी ढेर सारी जनजातियां पाई जाती है, जैसे संथाल है, मुंडा है, हो है, बिरहोर, ये सब महत्वपूर्ण जनजातियां वहां पाई जाती हैं। तो मुंडा भी एक जनजातीय ग्रुप है। जनजातीय मामलों के मंत्री हैं और 17 अगस्त को पहले स्वास्थ्य और पोर्टल यानी पोषण पोर्टल, इसका नाम क्या है, इस पोर्टल का नाम स्वास्थ्य है, तो इसको लॉन्च करेंगे। और दोस्तों यह किसके साथ कोलैबोरेशन से बना हुआ है, ये भी आपसे एग्जाम में, यानी पहला क्वेश्चन ये हो गया यूनियन मिनिस्टर कौन है, दूसरा क्या है, इस पोर्टल का नाम क्या है और यह कब होगा, 17 अगस्त 2020 को। तीसरा क्या है, किसके कोलैबोरेशन से, तो वह है पीरामल स्वास्थ्य, द सेंटर ऑफ एक्सीलेंस, तो यानी has developed this tribal health and nutrition portal, यानी स्वास्थ्य को कौन डेवलप कर रहा है, तो जनजातीय मामलों के मंत्रालय ने पीरामल स्वास्थ्य उत्कृष्टता केंद्र के सहयोग से इसको विकसित किया है, याद रखेंगे। और यह किसके लिए है, यह बहुत महत्वपूर्ण है, तो it is one stop solution presenting all information pertaining to tribal health and nutrition related. यानी दोस्तों आप देखते हैं कि अभी जनजातियों की स्थिति हमारे बहुत ही दयनीय है, इसीलिए हमारे संविधान के अनुसूची 5 और 6 में इनके लिए स्पेशल प्रिविलेज दिया जाता है, इनके लिए अलग से प्रावधान है, तो इनको सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक इनका उत्थान किया जा सके, यानी सोशियो इकोनॉमिक पॉलिटिकल अपलिफ्टमेंट के लिए सरकार नित नए प्रयोग करती रहती है। तो दोस्तों भारत की कुल जनसंख्या में जनजातियों का जो प्रतिशत है वह आठ दशमलव छह प्रतिशत है, यानी दस करोड़ से अधिक आबादी हमारे देश की जनजातियां हैं। आदिम जातियां इन्हें कहा जाता है, इन्हें वनवासी कहा जाता है। अभी इनका पूरी तरह से विकास नहीं हो पाया है, इसलिए इनके लिए विभिन्न प्रकार के प्रयोग जारी रहते हैं सरकार के द्वारा। हमारे संविधान में इनके लिए विशेष प्रावधान दिया गया है। तो इस तरह आप देख सकते हैं जैसे नॉर्थ ईस्ट में अब आपसे प्रश्न सीधे सीधे पूछ लिया जाएगा, जैसे मुंडा जनजाति किस राज्य की है, संथाल जनजाति किस राज्य की है, थारू जनजाति किस राज्य की है। जैसे पूछ लेगा उत्तराखंड में प्रमुख जनजातियां, तो थारू, भोक्सा, भोटिया, जौनसारी, माहीगीर, बनरावत, ये सब ट्राइब्स हैं। इसी तरह से जम्मू कश्मीर में गद्दी, बकरवाल, फिर जो है हिमाचल प्रदेश में भी यह चली आती हैं और साथ साथ गुर्जर। तो यह जनजातियां उत्तर से दक्षिण तक, यानी इधर नॉर्थ ईस्ट में जैसे अरुणाचल प्रदेश में डाफला, मिरी, अबोर, मिशमी, आपातानी, मिनियोंग, ये सब जनजातियां हैं। नागालैंड में जैसे नागा जनजाति, कुकी जनजाति, कोन्याक, अंगामी, ये सब आ जाती हैं आपकी परीक्षाओं में। इसी तरह से मेघालय में जैसे गारो, खासी, जयंतिया, इसकी पहाड़ियां भी हैं और साथ साथ जनजातियों के नाम है। इसी तरह डाफला, मिरी, अबोर, मिशमी क्या है, पहाड़ियां हैं। मिशमी सबसे ऊंची चोटी है, डाफा बूम। तो यह सब पहाड़ियों के नाम हैं, तो इनकी जनजातियों को आपको याद। अब दक्षिण भारत में जैसे केरल में मालाबार, मोपला, कुरुम्बा, ये सब जनजातियां हैं। तो मध्य प्रदेश में जैसे सबसे बड़ी गोंड जनजाति, राजस्थान में अगहरिया, सहारिया, कालबेलिया, ये सब जनजातियां हैं दोस्तों। तो इनको एक एक जैसे ना पर डे एक एक करके ऐसे पॉइंट्स, पांच पांच जनजातियां, महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण जनजातियां, जितना हमने नाम लिया ये कभी ना कभी आपके एग्जाम में आई हुई हैं, तो इन्हें ध्यान रखेंगे। अब देखिए इसमें पोर्टल का जो प्रबंधन स्वास्थ्य और पोषण में ज्ञान प्रबंधन के लिए उत्कृष्टता केंद्र द्वारा किया जाएगा। तो यह पॉइंट है, फैक्ट है, इनको याद रखिएगा। इसमें डैशबोर्ड पर एक सौ सतहत्तर पहचाने गए उच्च प्राथमिकता वाले आदिवासी जिलों, यानी एक सौ सतहत्तर जिलों में जनजातियां जो पाई जाती हैं, आदिवासी लोग पाए जाते हैं, उनको ध्यान में रख करके यह प्रोजेक्ट लॉन्च किया जा रहा है। कब? सत्रह अगस्त को। अब हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट न्यूज की, one of the most important news. इसमें क्या है, एन आई आई ओ यानी novel innovation and indigenisation organisation, नौसेना नवाचार और स्वदेशीकरण संगठन का शुभारंभ किया गया। किसके द्वारा किया गया, यही पूछ लेगा, किस मंत्रालय के द्वारा, तो डिफेंस, रक्षा मंत्रालय के द्वारा। और रक्षा मंत्री कौन है? राजनाथ सिंह हैं। तो ये याद रखेंगे। और इसमें साथ साथ भारतीय नौसेना ने उत्तर प्रदेश एक्सप्रेसवे औद्योगिक विकास प्राधिकरण, रक्षा शक्ति विश्वविद्यालय गुजरात, मेकर विलेज कोची और society of Indian defence manufacturers के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। और इसमें एक पॉइंट और है, स्वावलंबन, यानी अब देखिए आत्मनिर्भर भारत की कड़ी में हम लोग एक और महत्वपूर्ण बात जोड़ दिए हैं, यह एनआईआईओ। दोस्तों यह बहुत ही महत्वपूर्ण संगठन है जिसे नौसेना नवाचार और स्वदेशीकरण संगठन कहेंगे। तो यह काफी महत्वपूर्ण, इसमें जैसे क्या होगा कि युद्धपोतों के स्वदेशी डिजाइन में महत्वपूर्ण प्रगति हासिल करने के बाद अब नौसेना को भी सैन्य हथियार और उपकरण के डिजाइन और विकास पर ध्यान देना चाहिए। तो इसमें जो महत्वपूर्ण बात है कि यह मुख्य तौर पर एक थ्री टीयर यानी त्रिस्तरीय संगठन होगा। इसमें पहले स्तर पर नौसेना प्रौद्योगिकी त्वरण परिषद यानी नोवेल टेक्नोलॉजी एक्सेलरेशन काउंसिल, इसको कहेंगे एनटेक, एनटीएसी, जो कि नवाचार एवं स्वदेशीकरण दोनों पहलुओं को एक साथ लाएगी और शीर्ष स्तरीय निर्देश उपलब्ध कराएगी। समझ में आई? यानी इनोवेशन और इंडिजनाइजेशन दोनों को एक साथ लाएगी। और दूसरे प्रथम स्तर में ये एनटेक हो गया, दूसरे स्तर में क्या होगा? दूसरे स्तर में नौसेना प्रौद्योगिकी त्वरण परिषद का एक कार्य समूह यानी नोवेल टेक्नोलॉजी एक्सेलरेशन काउंसिल को एक कार्य समूह के अंतर्गत परियोजनाओं के कार्यान्वयन पर ध्यान केंद्रित किया जाएगा। और तीसरे में जो है एन, अब तीसरे स्तर पर क्या है कि उभरती प्रौद्योगिकी के यानी इमर्जिंग जो टेक्नोलॉजी है के समावेशन के लिए प्रौद्योगिकी विकास त्वरण सेल यानी टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट एक्सेलरेशन सेल जिसको कहते हैं टीडीएसी को बनाया जाएगा। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। और इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात है, बात है कि रक्षा अधिग्रहण नीति 2020 के मसौदे में सेना मुख्यालय द्वारा विद्यमान स्रोतों के भीतर एक नवाचार और स्वदेशीकरण संगठन की स्थापना किए जाने की परिकल्पना की गई थी। तो यह महत्वपूर्ण है आप लोगों के लिए कि किस मंत्रालय के द्वारा किया गया, किसके साथ यह किया गया समझौता, यह भी याद रखेंगे। अब यहीं पर देख लीजिए कि यूनियन मिनिस्टर, केंद्रीय मंत्री, मैंने आपको बताया ही, राजनाथ सिंह है। ये किस, इनके लो, इनका लोकसभा क्षेत्र क्या है, कॉन्स्टिट्यूएंसी उत्तर प्रदेश का लखनऊ, जहां से अटल बिहारी वाजपेयी जी चुनाव लड़ते थे और वह अब नहीं रहे दुनिया में, आज उनकी पुण्यतिथि भी है, आगे हम लोग चर्चा करेंगे। और लखनऊ किस नदी के किनारे बसा है दोस्तों? गोमती नदी के किनारे बसा है। ध्यान रखेंगे, नवाबों का शहर इसे कहा जाता है लखनऊ को। यह महत्वपूर्ण है और उत्तर प्रदेश की राजधानी भी है। और स्टेट मिनिस्टर जो हैं श्रीपद यासो नाइक, ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट न्यूज की तरफ। Demand to include Chhattisgarh language in eighth schedule.
यानी छत्तीसगढ़ राज्य बना। कब बना दोस्तों? 1 नवंबर 2000 को छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश से निकला था। तो छत्तीसगढ़ राज्य, अब छत्तीसगढ़ी यहाँ की भाषा है, तो ये लोग मांग कर रहे हैं किस शेड्यूल में, 8वीं अनुसूची में शामिल करने की बात कर रहे हैं। इसी तरह से आप देखिए कि मनोज तिवारी सांसद जो दिल्ली से हैं, वह मांग कर रहे हैं भोजपुरी लैंग्वेज को संविधान की 8वीं अनुसूची में डालने की बात कर रहे हैं। तो इसी तरह से छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री ने भी मांग की हुई है। तो ये तो रहा विषय। अब हम थोड़ा सा बात करते हैं कि 8वीं अनुसूची क्या है। तो 8वीं अनुसूची में कॉन्स्टिट्यूशनल लैंग्वेजेस की बात की गई है, संवैधानिक कह सकते हैं भाषाओं की बात की गई है। तो दोस्तों जब संविधान लागू हुआ था तो 14 भाषाएं थी। There is 14 constitutional language in eight schedule. तो अब देखिए एट शेड्यूल में 14 भाषाएं थी, तो 15वीं भाषा कौन सी जुड़ी? Sindhi language. Which constitutional amendment? Twenty first, इक्कीसवें संविधान संशोधन के तहत 1971 में सिंधी भाषा जुड़ी, जिससे कि 15 भाषाएं हो गईं। और दोस्तों उसके बाद फिर 71वें संविधान यानी सेवेंटी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के तहत 1992 में 3 भाषाएं और जुड़ी, के एम एन याद रखना, कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली। तो कितनी हो गई? एटीन्थ लैंग्वेज हो गई। तो कोंकणी कहां बोली जाती है? गोवा वाले यानी पश्चिमी तट पर, गोवा, महाराष्ट्र, कर्नाटक में भी कुछ लोग पाए जाते हैं। तो यह जो है अठारहवीं, अठारह जो लैंग्वेजेज हो गई, तो कोंकणी और मणिपुरी नाम से ही दिख रहा मणिपुर, नेपाली यानी उत्तर प्रदेश बिहार के जो नेपाल और भारत को स्पर्श करने वाले जिले हैं वहां यह बोली जाती है। इसके बाद फिर से इसमें अमेंडमेंट हुआ, वह है नाइन्टी सेकेंड बानबेवा संविधान संशोधन 2003-4 में, तो 4 भाषाएं जुड़ी। इनको याद करने का तकनीक डी बी एम एस, जैसे डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम होता है ना, तो डी बी एम एस मतलब डोगरी, बोडो, मैथिली और संथाली। तो डोगरी कहां बोली जाती है बताइए? हिमाचल प्रदेश। बोडो कहां बोली जाती है? असम में। मैथिली, मैथिल ब्राह्मण होते हैं कहां? बिहार में, तो मैथिली भाषा। और संथाली झारखंड में बोली जाती है। तो इस तरह डी बी एम एस, तो 22 भाषाएं वर्तमान में हैं। और अगली जो छत्तीसगढ़ी भाषा की मांग की जा रही है, वहां के मुख्यमंत्री ने मांग की हुई है, तो यह चर्चा में आई, इसलिए इसको हमने न्यूज में ले लिया। तो दोस्तों इस तरह से यह सारे फैक्ट अनुसूचियों से संबंधित आपके तैयार हो गए। अब इसमें जैसे अमेंडमेंट याद रखना, ईयर याद रखना, कौन-कौन सी भाषाएं जुड़ी, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। National digital health mission to be on the line of Ayushman Bharat, यानी आयुष्मान भारत की तर्ज पे ही कल हमारे देश के प्रधानमंत्री ने लाल किले की प्राचीर से नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन की शुरुआत कर दी है। हमारे देश के प्रधानमंत्री ने किसकी शुरुआत की? नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन की। और इसके अंतर्गत जो मेन है वो छह महत्वपूर्ण है, यानी according to National Health Authority National Digital Health Mission will six major pillars. वो कौन-कौन से हैं? यानी अब उसके लिए क्या होगा कि हेल्थ आईडी बनाई जाएगी, digi doctor, health facility register, personal health record, e pharmacy, telemedicine, छह प्रमुख स्तंभ होंगे। और यह काफी हद तक आयुष्मान भारत योजना की तर्ज पर कार्य करेगा। तो दोस्तों आयुष्मान भारत योजना बहुत ही महत्वाकांक्षी योजना है और यह भारत सरकार यानी केंद्र सरकार की एक स्वास्थ्य योजना है जो कि 2018 में छत्तीसगढ़ से ही शुरू की गई थी, याद रखेंगे। तो आयुष्मान भारत योजना 1 अप्रैल 2018 को पूरे भारत में लागू की गई थी। इसमें 5 लाख रुपए का क्या दिया जाता है? हेल्थ बीमा कराया जाता है। और इस कोरोना नामक महामारी में यह योजना बहुत ही लाभदायक सिद्ध हुई। 10 करोड़ बीपीएल धारक परिवार यानी 50 करोड़ से अधिक लोग इस योजना का लाभ उठा रहे हैं। तो ये महत्वपूर्ण है, याद रखेंगे। नेक्स्ट हम लोग बात कर रहे हैं एमओयू ऑन स्पेस कोऑपरेशन, यानी अंतरिक्ष सहयोग में समझौता ज्ञापन हुआ है किसके किसके बीच। अब यहीं सीधे पूछ लेगा किस देश से, तो विज्ञान और प्रौद्योगिकी मुख्यालय के संघीय मंत्रालय में नाइजीरिया गणराज्य। दोस्तों एक दिन पहले, यानी कल तो छुट्टी ही थी, एक दिन पहले हम लोगों ने इस देश के बारे में चर्चा की थी। तो नाइजीरिया अफ्रीका महाद्वीप का सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश है, यानी अफ्रीका कॉन्टिनेंट का जो हाईएस्ट पॉपुलेशन वाला कंट्री है नाइजीरिया। और नाइजीरिया की राजधानी क्या है? अबुजा है, याद रखेंगे। तो यहां पर नाइजर, ये सब नदियां बहती हैं। और नाइजीरिया जो है, ध्यान रखेंगे कि यहां पर ऑयल भी खूब मात्रा में पाया जाता है। और ध्यान रखेंगे चाड झील को भी नाइजीरिया देश स्पर्श करता है। चाड झील के बारे में भी चर्चा कर चुके हैं। तो इस तरह से यह समझौता ज्ञापन हुआ किसके किसके बीच में? भारत और नाइजीरियाई गणराज्य के बीच में। तो यह महत्वपूर्ण है, ध्यान रखेंगे। भारत और नाइजीरिया के बीच सामाजिक आर्थिक विकास, अंतरिक्ष के क्षेत्र में अन्वेषण, पर्यावरण सुरक्षा, व्यापार को बढ़ाता है यह समझौता। तो ये ध्यान रखेंगे। अब इसमें महत्वपूर्ण क्या है आपसे सीधे सीधे कि यहाँ के राष्ट्रपति कौन है, तो मोहम्मद बुहारी हैं। राजधानी क्या है? अबुजा है। यहाँ की मुद्रा क्या है? नाइजीरियाई नायरा है। तो इस तरह से यूनियन मिनिस्टर, हमारे विदेश मंत्री कौन है? डॉक्टर एस सुब्रमण्यम है, सुब्रमण्यम जयशंकर, एस जयशंकर कह सकते हैं। और वर्तमान में गुजरात से राज्यसभा के लिए यह निर्वाचित हैं। और मिनिस्टर स्टेट वी मुरलीधरन है। और ये देख रहे हैं ना नाइजीरिया, ये देख रहे हैं ना कोस्ट को स्पर्श कर रहा है। यह अफ्रीका महाद्वीप बताया था ना, विषुवत रेखा विषुवत रेखा, कर्क रेखा, मकर रेखा तीनों गुजरती हैं इस महाद्वीप से। अब देखिए ये हम मेडागास्कर भी है, तो इस तरह से ये हॉर्न ऑफ अफ्रीका इसको कहा जाता है, इसमें इरिट्रिया, जिबूती, सोमालिया, ये सारे देश हैं। तो ऐसे मैप देखेंगे और धीरे धीरे इनकी राजधानियां याद करेंगे, आपको याद हो जाएगी। यह महत्वपूर्ण है। अब बात करते हैं various national and international personalities in news, यानी समाचार में विभिन्न राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय व्यक्तित्व। तो आइए इसमें बात करते हैं वाइस एडमिरल डी के त्रिपाठी, यानी दिनेश कुमार त्रिपाठी यह चर्चा में आ गए हैं। क्यों? क्योंकि वाइस एडमिरल दिनेश के त्रिपाठी ने महानिदेशक नौसेना संचालन के रूप में पदभार ग्रहण किया है। यानी vice admiral Dinesh K Tripathi assume charge as director general naval operations बनाया गया है इनको। तो यह चर्चित व्यक्तित्व है, याद रखिएगा। और The flag officer is an specialist in communication and electronic warfare and has served on frontline warship of the Navy as signal communication officer and electronic warfare officer के रूप में भी यह सेवा दे चुके हैं। तो ये महत्वपूर्ण है। उन्होंने आईएनएस विराट, आईएनएस कर्ज, आईएनएस त्रिशूल की कमान संभाली है और विभिन्न महत्वपूर्ण परिचालन और कर्मचारियों की नियुक्ति की है। तो ध्वजाधिकारी ने यानी the flag officer has commanded the Eastern Fleet for from 15 January 2018 to 30 March 2019 तक यह पूर्वी बेड़े पर भी कमान संभाली थी। तो बहुत ही चर्चित व्यक्तित्व है। और यहीं पर एक महत्वपूर्ण बिंदु याद रखेंगे कि chief of naval staff admiral Karambir Singh, यानी नौसेना स्टाफ के प्रमुख कौन हैं? तो करमबीर सिंह हैं। यह भी फैक्ट है, इसको याद रखिएगा। अब बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट, महेंद्र सिंह धोनी और सुरेश रैना। तो दोस्तों यहां पर महेंद्र सिंह धोनी का नाम आप लोगों ने कल 15 अगस्त यानी स्वतंत्रता दिवस के दिन खेल जगत से दो अच्छी घटना नहीं कह सकते हैं। अब हमारा क्रिकेट यानी अब हमारा देश महेंद्र सिंह धोनी के बिना खेल खेलेगा, यानी कैप्टन कूल बहुत सारा उनको बोला जाता था, माही, एमएसडी, एमएस, थलाइवा, इन सब उपनामों से जाना जाता था दोस्तों। और इस व्यक्ति ने भारतीय क्रिकेट को अपनी ऊंचाइयों पर ले गया। यानी सोचिए आईसीसी 2007 में world cup T twenty, 2011 world cup one day विश्व एक दिवसीय विश्व कप, सारी प्रतियोगिताओं को यह जीता। तो इनका नाम स्वर्ण अक्षरों में भारत के इतिहास में, खासकर क्रिकेट जगत के इतिहास में लिखा जाएगा। और कल उन्होंने संन्यास ले लिया। उन्हीं के साथ साथ भारतीय क्रिकेटर सुरेश रैना ने भी ले लिया, क्या संन्यास ले लिया। तो दोस्तों सुरेश रैना ज्यादा टेस्ट मैच में मात्र 18 मैच ही खेले थे, उसमें भी एक शतक उन्होंने लगाया था, 768 रन बनाए थे। दोस्तों उन्होंने एक दिवसीय सुरेश रैना 226 एक दिवसीय मैच खेले थे और 5 शतक हैं वनडे में, और टी ट्वेंटी में 78 मैच अंतर्राष्ट्रीय मैचों में भी उन्होंने सोलह सौ छह चार रन बनाए थे। और ध्यान रखिएगा सुरेश रैना क्रिकेट के तीनों फॉर्मेट यानी टी ट्वेंटी, वनडे, test तीनों में शतक लगाने वाले दुनिया के पहले क्रिकेटर हैं। तो यह महत्वपूर्ण फैक्ट है। सुरेश रैना जी यहां पर आपको दिख रहे हैं और ये महेंद्र सिंह धोनी हैं। तो महेंद्र सिंह धोनी का जन्म वर्तमान में झारखंड, उस समय बिहार का ही भाग हुआ करता था। याद रखेंगे 15 नवंबर 2000 को झारखंड राज्य बना था कि नहीं बिहार से निकलकर। तो झारखंड के रांची, और रांची किस लिए प्रसिद्ध है? कर्क रेखा गुजरती है रांची से ही, याद रखेंगे। Tropic of Cancer passes through Ranchi. तो वह जो है याद रखेंगे बिहार के लिए रणजी ट्रॉफी से उन्होंने शुरुआत की थी। टेस्ट में पदार्पण उनका 2004 में श्रीलंका में, श्रीलंका के साथ हुआ था 2004 में। फिर अंतिम टेस्ट उन्होंने 2014 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेला था। इसी तरह से वनडे में बांग्लादेश, उसमें रन नहीं बना पाए थे वो। फिर उसके बाद अंतिम एक दिवसीय मैच इंग्लैंड के खिलाफ 2018 में खेला था। तो बहुत सारी बातें हैं इनके बारे में। यह कह सकते हैं कि जो फैंस हैं एकदम शॉक्ड हो गए एकाएक कल खबर सुने। तो उन्होंने तीन बड़ी ट्रॉफियां जीती हैं महेंद्र सिंह धोनी। तो एक तरह से देख सकते हैं कि 2004 में बांग्लादेश के खिलाफ वनडे अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में उन्होंने डेब्यू किया था, यानी शुरू किया था मैच उन्होंने। और इस तरह आप देख सकते हैं कि वह टी ट्वेंटी विश्व कप 2007 में पहला ही टी ट्वेंटी विश्व कप भारत ने पाकिस्तान को हरा के जीता था। इसी तरह से 2011 का वर्ल्ड कप उन्होंने जीता था, 28 साल बाद भारत ने, यानी उनकी कप्तानी में भारत ने जीता था। तो इसी तरह से आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी पर भी कब्जा किया था। उन्हें राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार भी मिल चुका है। यानी बहुत सारी बातें इनकी एक सिनॉप्सिस आपको बनानी पड़ेगी, यह महत्वपूर्ण है। इस बार निश्चित रूप से एग्जाम में आएंगे ही आएंगे, तो इन्हें ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं हम लोग बुक्स एंड अवार्ड्स की। तो इसमें award announce on Independence Day, तो जाहिर सी बात है 15 अगस्त को अनाउंस्ड होता है। तो president of India Ramnath Kovind has approved 84 gallantry award. तो कितने अवार्ड? चौरासी अवार्ड, ये ध्यान रखेंगे। तो यह पूछ लेगा कितने अवार्ड को जो है उन्होंने सशस्त्र बलों पे, यानी भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने देश की सुरक्षा और सम्मान की रक्षा के लिए भारत के सशस्त्र बलों में कर्मियों और सैनिक बलों के सदस्यों को बहादुरी के उनके कार्यों के लिए चौरासी वीरता पुरस्कारों की मंजूरी दी है, जिसमें इन पुरस्कारों में एक कीर्ति चक्र होगा, नौ शौर्य चक्र, पांच बार से लेकर सेना पदक वीरता, 60 सेना पदक वीरता और 4 नौ सेना पदक वीरता और 5 वायु सेना पदक वीरता इसमें शामिल हैं। और इन पुरस्कारों में ऑपरेशन मेघदूत, ऑपरेशन रक्षक के 8 मरणोपरांत पुरस्कार भी हैं। तो ये फैक्ट हैं दोस्तों, इनको याद रखिएगा। और भारत में मुख्य रूप से 6 वीरता पुरस्कार हैं जिन्हें युद्धकालीन पुरस्कारों और पीस टाइम अवार्ड में विभाजित किया गया है, वार टाइम और पीस टाइम। तो यानी वार टाइम अवार्ड में कौन-कौन से आएंगे? परमवीर चक्र, महावीर चक्र और वीर चक्र। जबकि पीस टाइम अवार्ड में अशोक चक्र, कीर्ति चक्र और शौर्य चक्र आता है। ये याद रखिएगा, अलग-अलग पॉइंट्स। तो इस वर्ष जम्मू कश्मीर पुलिस के हेड कांस्टेबल अब्दुल रशीद कलास को मरणोपरांत उनकी बहादुरी के लिए कीर्ति चक्र से सम्मानित किया जाएगा। तो कीर्ति चक्र भारत का दूसरा सबसे बड़ा शौर्य वीरता पुरस्कार है, ये ध्यान रखेंगे। तो ये सारे फैक्ट हैं, इनको याद रखेंगे। अब बढ़ते हैं हम लोग ग्रामोदय बंधु मित्र पुरस्कार, चेयरपर्सन ऑफ इंफोसिस फाउंडेशन। तो इंफोसिस सॉफ्टवेयर की कंपनी है, तो उसकी चेयरपर्सन सुधा मूर्ति और agri and IT business limited के ग्रुप हेड शिव कुमार सुरमपुदी ग्रामोदय बंधु मित्र पुरस्कार के विजेताओं में से एक हैं। तो दोस्तों ये जो पुरस्कार है अन्य भी और भी लोगों को दिया गया है। इसमें जैसे विजय भूषण भाटकर, पंडित श्री एस पी वर्मा, विलास शिंदे, कौशल राजामौली, तेलंगाना में गंगा देवपल्ली के पूर्व सरपंच, ब्रिगेडियर पोगुला गणेशम, पाल सुरजना के संस्थापक और गोविंदा राजुल चुलू शामिल है। तो इतने लोगों को यह दिया गया है। तो दोस्तों यह पुरस्कार महात्मा गांधी की 150वीं जयंती को चिन्हित करने के लिए पुरस्कारों का गठन किया गया है। यानी ग्रामोदय बंधु मित्र पुरस्कार Gramodaya chamber of commerce and technology द्वारा स्थापित किया गया। पूछ ले जाएगा आपसे एग्जाम में सीधे सीधे कि ग्रामोदय बंधु मित्र पुरस्कार किसके द्वारा स्थापित किया गया है, तो यह Gramodaya chambers of commerce and technology के द्वारा, जो कि उस्मानिया विश्वविद्यालय के पूर्व छात्रों द्वारा स्थापित एक एनजीओ है, नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है। अब देखिए चर्चित पुस्तकों में ये बहुत ही चर्चा में रहा है विषय, इसलिए हमने आज इसको लिया है कि 35 days how politics in Maharashtra changed forever in 2019, यानी 24 अक्टूबर 2019 को विधानसभा नतीजे आने के बाद 35 दिन तक राज्य की सियासत में जो उथल-पुथल थी उसी पर आधारित यह कहानी है, यह किताब है। और इसके लेखक हैं जितेंद्र दीक्षित, जो कि एबीपी न्यूज सुना है दोस्तों के वेस्ट इंडिया एडिटर हैं। मुंबई में रहकर वह 20 वर्षों से अधिक समय से अपराध, टकराव और राजनीति के बारे में रिपोर्टिंग करते रहे हैं। इससे पहले उन्होंने आज तक और स्टार न्यूज के साथ भी काम किया है। क्राइम जर्नलिस्ट के रूप में वो मुंबई के अंडरवर्ल्ड के बारे में व्यापक रिपोर्टिंग कर चुके हैं।
उन्होंने स्टार न्यूज के लिए ग्राउंड जीरो यानी छब्बीस इलेवन के मुंबई आतंकी हमले को भी कवर किया था। इस पर एक पुस्तक लिखी जो हिंदी और मराठी में बेस्ट सेलर भी रही। उन्होंने वर्ष 2011 में न्यूयॉर्क में संगठित आपराधिक गुटों से लड़ाई विषय पर एफबीआई द्वारा आयोजित सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधित्व भी किया था। 2015 में जितेंद्र दीक्षित को कश्मीर विधानसभा चुनाव में उनकी डॉक्यूमेंट्री के लिए राजनीतिक श्रेणी में रेड इंक अवार्ड भी मिला था। तो दोस्तों इनका नाम याद रखिएगा। इन्होंने महाराष्ट्र की पॉलिटिक्स पे सोचिए कितना बड़ा संगठन था, एक तरह शिवसेना और भाजपा का जो प्रेम था एक मिनट के अंदर टूट गया। तो वो कैसे हुआ, इन सब बातों को इसमें इन्होंने पिरोया है इस किताब में। तो ध्यान रखेंगे, हमको पुस्तक का नाम याद रखना है। अब खेल समाचारों में बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है, खासकर खिलाड़ी प्रेमियों के लिए। अक्सर वो लोग बार्सिलोना से बहुत संबंधित रहते हैं और काफी चर्चा में था। मैच चौहत्तर साल बाद, यानी Barcelona most embarrassing defeat in 74 year, यानी चौहत्तर वर्षों के बाद इतना बड़ा झटका खाया है कौन? बार्सिलोना ने। यानी पहली बार चैंपियंस लीग के किसी मैच के पहले हाफ में बार्सिलोना के खिलाफ चार गोल हुए हैं। और इसको किसने हराया है? बायर्न म्यूनिख। लीग के नॉकआउट में आठ गोल, सोचिए आठ दो से हराकर यूईएफए चैंपियंस लीग के सेमीफाइनल में पहुंच गया कौन? बायर्न म्यूनिख। और इसके जो महत्वपूर्ण खिलाड़ी हैं थॉमस मूलर और फिलिप कोटिनो ने सबसे ज्यादा दो दो गोल किए। किसके खिलाड़ी? बायर्न म्यूनिख के। तो यह महत्वपूर्ण है, ध्यान रखेंगे। और German football club Bayern Munich शुक्रवार को पांच बार की विजेता यानी बार्सिलोना को आठ दो से हराकर सेमीफाइनल में पहुंच गया। तो यानी लीग के इतिहास में पहली बार किसी टीम ने नॉकआउट स्टेज में आठ गोल किए हैं, ये बहुत बड़ी बात है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं चौहत्तर साल बाद बार्सिलोना के खिलाफ किसी एक मैच में आठ गोल हुए हैं। इससे पहले 1946 में इन 1946 कोपा डेल रे में सेविला ने बार्सिलोना को आठ जीरो से हराया था। तो दोस्तों यह चौहत्तर साल बाद इतनी करारी हार मिली है किसको? बार्सिलोना को। तो यह लीग में पहली बार बार्सिलोना के खिलाफ यानी चार गोल हुए हैं। और वर्तमान विजेता जो है लिवरपूल है, छह बार वो भी खिताब जीता है और सबसे ज्यादा बार बारह बार जीत चुका है रियल मैड्रिड। यह यूरोप की सबसे शीर्ष फुटबॉल क्लब यानी 1955 में स्थापित किया गया था, इसको महत्वपूर्ण प्रतियोगिता मानी जाती है। पेरिस में हुआ था इसका। अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट launches a one India team India digital campaign on Independence Day, यानी चौहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के मौके पर भारतीय ओलंपिक संघ ने, अब देखिए यहाँ पे पूछ लेगा कि किसने, तो भारतीय ओलंपिक संघ ने इस मौके पर क्या, कौन सा डिजिटल अभियान शुरू किया है, वह है एक इंडिया टीम इंडिया, यानी वन इंडिया टीम इंडिया अभियान। ये सीधे सीधे आपके वन लाइन आ जाएगा और पूछेगा किसने किया है, तो भारतीय ओलंपिक संघ ने। भारतीय ओलंपिक संघ के बारे में मैं पिछली क्लास यानी पिछली वाली क्लास में बहुत अच्छे से बताया था। आईओए के अध्यक्ष हैं नरेंद्र बत्रा और महासचिव हैं राजीव मेहता, ये ध्यान रखेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर आज हम लोग बात करेंगे 16 अगस्त का इतिहास में। आज ही के दिन 16 अगस्त सोलह सौ इक्यानवे में अमेरिका में यॉर्क टाउन और वर्जीनिया की खोज हुई। तो दोस्तों वर्जीनिया प्रांत है कहाँ, अमेरिका में, आंध्र प्रदेश में वर्जीनिया की केंटकी ग्रास रीजन सुना होगा, तो वहां की तंबाकू विश्व प्रसिद्ध तंबाकू, उसका उत्पादन हमारे भारत में भी होता है। यही कारण है कि आंध्र प्रदेश सबसे बड़ा टोबैको का उत्पादक राज्य है और भारत दूसरा सबसे बड़ा टोबैको का, ध्यान रखेंगे तंबाकू का उत्पादक दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक कौन है, चीन है। दूसरे नंबर पे कौन है, भारत है। और वर्ल्ड नो टोबैको डे कब मनाया जाता है, 31 मई को, याद रखेंगे। तो इस तरह से यह टोबैको आंध्र प्रदेश में प्रति हेक्टेयर, उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा उत्पादन होता है टोबैको का, तो यह महत्वपूर्ण है, वहां से संबंधित है। वर्जीनिया की तंबाकू सबसे प्रसिद्ध है, इसे याद करने के लिए हमने आपको बताया। फिर उसके बाद 1906 में आज ही के दिन दक्षिण अमेरिका महाद्वीप चिली 8.6 तीव्रता भूकंप यानी 20,000 से अधिक लोगों की मृत्यु हुई थी। दोस्तों चिली, जैसा कि नाम से इसके दिख रहा है चिली, इसकी राजधानी सैंटियागो है। दोस्तों यहीं पर विश्व का सबसे ड्राइएस्ट डेजर्ट यानी world driest desert is Atacama desert situated in Chile country. और चिली में ध्यान रखिएगा यहीं पर दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का सबसे लंबा रेल मार्ग यानी कह सकते हैं कि चिली के वालपरासो से ब्यूनस आयर्स तक जोड़ता है। ब्यूनस आयर्स क्या है, अर्जेंटीना की राजधानी है। तो बीच में एंडीज पर्वत श्रृंखला को काटते हुए निकाला जाता है उस प्लाटा दर्रे से, तो उस जो है ट्रांस एंडियन रेल मार्ग कह सकते हैं उसको, ध्यान रखेंगे। तो कहां से कहां तक है, वालपरासो टू ब्यूनस आयर्स। अगर ऐसे पतला सा आप देखेंगे, ये ऐसे पतला सा है, ये अफ्रीका महाद्वीप में, ये जो है यहां पर ये, तो इसमें जोड़ा गया है ये ट्रांस एंडियन रेल मार्ग। और यहीं पर यह गुआनो पक्षी के बीट से सबसे ज्यादा नाइट्रेट का उत्पादन भी यही करता है चिली देश। और ऊपर अटाकामा डेजर्ट है, यहीं भूमध्य सागरीय जलवायु भी पाई जाती है, तो ये ध्यान रखेंगे। दोस्तों आज ही के दिन 1946 में मुस्लिम लीग ने प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस ऐलान किया था। इस दौरान हिंसा में कोलकाता के नोआखली में 5000 से ज्यादा लोग मारे गए थे, 15,000 लोग घायल हुए थे। यह बहुत ही कह सकते हैं कि स्वतंत्रता के पहले ही इस तरह से समस्याएं शुरू हो गई थी। और आज ही के दिन 1960 में साइप्रस, इसकी राजधानी निकोसिया है, यूनाइटेड किंगडम से मुक्ति मिली थी। इसी दिन को साइप्रस जो है स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया जाता है।
कब? 16 अगस्त। और साइप्रस की राजधानी क्या है? निकोशिया है। इसी तरह से राजधानियां याद होंगी। अगला है 1990 में चीन ने अपना परमाणु परीक्षण लोपनूर में किया। दोस्तों ये लोपनूर झील है वहां की, याद रखना, झील प्रदेश है, वहीं पर यह करता है अपने परमाणु परीक्षण लोपनूर क्षेत्र में, ध्यान रखेंगे। और चीन की राजधानी क्या है? बीजिंग है। उसके बाद है Ecuador granted political asylum to WikiLeaks founder Julian Assange, यानी 2012 में विकीलीक्स के संस्थापक कौन है? जूलियन असांजे को। इक्वाडोर यह दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का देश है, इसके बारे में बता चुका हूं। इसकी राजधानी क्या है? क्विटो है और विषुवत रेखा यहीं से गुजरती है। तो इक्वाडोर में राजनीतिक शरण दी गई थी आज ही के दिन। और दोस्तों आज ही के दिन 1904 में सुभद्रा कुमारी चौहान यानी स्वतंत्रता सेनानी, कवित्री, कहानीकार, 16 अगस्त 1904 को इनका जन्म हुआ था। और ध्यान रखेंगे 15 फरवरी 1948 को इनकी मृत्यु हुई थी। तो यह जन्म स्थान यह इलाहाबाद, वर्तमान में इसको प्रयागराज कहा जाता है। इनकी जो पुस्तकें हैं वो बहुत ही महत्वपूर्ण है, कविताएं, खासकर जलियांवाला बाग में बसंत, चिंता, जीवन फूल और झांसी की रानी सबसे चर्चित थी। तो ध्यान रखेंगे बहुत चर्चा में थी, तो सुभद्रा कुमारी चौहान का नाम याद रखिएगा हिंदी साहित्य में। अब अगला है परमहंस। तो यह महत्वपूर्ण व्यक्तित्व हैं। आज ही के दिन 1886 में इनकी मृत्यु हुई थी और इनके प्रमुख शिष्यों में स्वामी विवेकानंद जी का नाम आता है, ये ध्यान रखिएगा, सबसे महत्वपूर्ण। और यही इनके नाम पर रामकृष्ण मिशन मुख्यालय बेलूर मठ में है, यह चर्चित व्यक्ति हैं। और 2018 में अटल बिहारी वाजपेयी भारत के पूर्व प्रधानमंत्री और भारत रत्न प्राप्तकर्ता भी हैं, आज ही के दिन उनकी मृत्यु हुई थी। किसकी? अटल बिहारी वाजपेयी जी की। और अटल बिहारी वाजपेयी जी की महत्वपूर्ण मेरी इक्यावन कविताएं, सेकुलरवाद, अमर आग है, संसद में तीन दशक, कैदी कविराय की कुंडलियां, मृत्यु या हत्या, रग रग हिंदू मेरा परिचय, ये सारी रचनाएं हैं इनकी। पद्म विभूषण, लोकमान्य तिलक पुरस्कार, सर्वश्रेष्ठ सांसद पुरस्कार, भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। बांग्लादेश का भी इनको friends of Bangladesh liberation world award भी से भी इनको सम्मानित किया गया और ये आजीवन अविवाहित रहे। अब हम लोग let us talk about some important fact about president. दोस्तों प्रेसिडेंट चल रहा है, प्रेसिडेंट इतना सामान्य नहीं है। आज हम लोग प्रेसिडेंट के जीके की बात करेंगे। यह जनरली किताबों में से ही निकाला जाता है लेकिन लिखा नहीं रहता है, तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। इनको कैसे आप लोग याद करेंगे? जैसे भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, और सबसे ज्यादा समय तक यानी दो बार ये रहे हैं, क्योंकि राष्ट्रपति पद के लिए ऐसा नहीं है कोई यहां पर कि एक एक बार से अधिक बार रह सकते हैं, तो यह दो बार 1950 से लेकर के उन्नीस सौ बासठ तक भारत के यह राष्ट्रपति रहे हैं। पहले मुस्लिम राष्ट्रपति जाकिर हुसैन और यह भारत के तीसरे राष्ट्रपति थे, क्योंकि पहले डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, दूसरे कौन थे? डॉक्टर राधाकृष्णन, तीसरे जाकिर हुसैन। और दोस्तों इनकी पद पे रहते हुए ही मृत्यु हो गई थी, 69 में ही हो गई थी। अब देखिए दो राष्ट्रपति ऐसे हैं जिनकी यहां पर देखिए फैक्ट है, दो राष्ट्रपति हैं, आपसे कई बार प्रश्न पूछा जा चुका है, पद पर रहते हुए मृत्यु किन किन राष्ट्रपतियों की हुई थी, तो तीसरे और पांचवें याद, यानी तीसरे जाकिर हुसैन, पांचवें फखरुद्दीन अली। लेकिन याद रखिएगा मैंने क्या कहा था, मृत्यु होने के बाद कौन बनता है, उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति बनता है। तो उस समय वीवी गिरी थे, तो पहले कार्यवाहक राष्ट्रपति कौन बने, वीवी गिरी। आगे हमने फैक्ट लिखा है। फिर वीवी गिरी चुनाव लड़ने लगे तो उनकी जगह चीफ जस्टिस आएगा, एम हिदायतुल्लाह बने। पहली महिला राष्ट्रपति प्रतिभा देवी सिंह पाटिल बनी थी। कब बनी थी? 2007 में। इन्होंने किसको हराया था? भैरव सिंह शेखावत को हराया था, ध्यान रखेंगे। और यह तेरहवीं राष्ट्रपति बनी थी कौन? प्रतिभा देवी सिंह पाटिल, यानी 2007 से लेकर के 12 तक थी, ध्यान रखेंगे। फिर उसके बाद भारत के पहले निर्विरोध राष्ट्रपति नीलम संजीव रेड्डी, ये ध्यान रखेंगे, नीलम संजीव रेड्डी 1977 में अनअपोज्ड प्रेसिडेंट बने थे। दोस्तों इनके बारे में बहुत कहानियां हैं। नीलम संजीवा रेड्डी ऐसे राष्ट्रपति हैं कि मुख्यमंत्री भी रहे हैं, लोकसभा स्पीकर भी रहे हैं, राष्ट्रपति का इलेक्शन हार भी चुके हैं। तो यह पहले निर्विरोध राष्ट्रपति हैं। और उसके बाद देखिए वीवी गिरी एकमात्र ऐसे राष्ट्रपति हैं जिनके चुनाव में दूसरे चक्र की मतगणना हुई थी, इसी में नीलम संजीवा रेड्डी हार गए। तो नीलम संजीवा रेड्डी, अगला देखिए फैक्ट ये आ गया कि ये चुनाव हार भी चुके हैं नीलम संजीवा रेड्डी, और इनको कौन हराया था? तो वीवी गिरी हराए थे। फिर नीलम संजीवा रेड्डी एकमात्र राष्ट्रपति हैं जो लोकसभा स्पीकर और मुख्यमंत्री के पद पर रहे हैं। ज्ञानी जैल सिंह ऐसे राष्ट्रपति हैं, वो मुख्यमंत्री भी रहे हैं पंजाब के, उन्होंने शिक्षा पूरी नहीं की थी, सबसे कम पढ़े लिखे। वैसे तो सिख समुदाय उनको ज्ञानी नाम दिया था, लेकिन उनकी जो शिक्षा दीक्षा औपचारिक शिक्षा थी वो पूर्ण नहीं कर सके। फिर उसके बाद अभी तक छह राष्ट्रपतियों को भारत रत्न मिला है, तो कौन कौन से हैं? Doctor Rajendra Prasad, S Radhakrishnan, Zakir Hussain, V V Giri. शुरू के चारों याद रखना, भूलेगा नहीं कभी। फिर उसके बाद एपीजे अब्दुल कलाम कब मिला था? उन्नीस सौ सत्तानवे में। फिर अगले प्रणब मुखर्जी 2012 में बने थे, उन्होंने पीए संगमा को हराया था। तो यह ध्यान रखेंगे छह राष्ट्रपतियों को भारत रत्न मिला है। अभी तक तीन महिलाएं राष्ट्रपति का चुनाव लड़ी हैं। तो पहली महिला आपसे पूछ लेगा कि कौन राष्ट्रपति का इलेक्शन लड़ी थी, फर्स्ट महिला तो लक्ष्मी सहगल लड़ी थी। किसके खिलाफ? डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के खिलाफ। कब लड़ी थी? 2002 में। दूसरी महिला तो राष्ट्रपति बनी ही प्रतिभा देवी सिंह पाटिल, कब बनी थी? 2007 में। और तीसरी महिला रामनाथ कोविंद के खिलाफ कौन लड़ी थी? मीरा कुमार। तो तीन महिलाएं अभी तक राष्ट्रपति का इलेक्शन लड़ चुकी हैं। और भारत के प्रथम कार्यवाहक राष्ट्रपति बताए थे वीवी गिरी बने थे। ये किसकी मृत्यु हुई थी जब बने थे? जाकिर हुसैन की। और भारत के पहले न्यायाधीश एम हिदायतुल्लाह कार्यवाहक राष्ट्रपति बने थे। तो वीवी गिरी जब राष्ट्रपति का चुनाव लड़ने लगे तो उनकी जगह ये बन गए थे। तो पहले कार्यवाहक राष्ट्रपति जो चीफ जस्टिस बने, ये भी इस तरह से। अब दोस्तों आज के अभ्यास प्रश्न में तेजी से आंसर दीजिएगा। स्वास्थ्य पोर्टल को कौन सा मंत्रालय ने बनाया है? तो मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स ने। अगला है नौ सेना नवाचार स्वदेशीकरण संगठन का शुभारंभ किस मंत्रालय ने किया है? तो रक्षा मंत्रालय ने। तीसरा क्वेश्चन है, वर्तमान में संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं हैं? तो दोस्तों 22 भाषाएं हैं। तेईसवीं छत्तीसगढ़ी, पूर्वांचल यानी भोजपुरी, यह सब जुड़ने के लिए प्रयासरत हैं। और 14 भाषाएं जब संविधान का निर्माण हुआ था, 15 भाषा 21वें संविधान संशोधन के तहत 1971 में, 18 हुआ था 71वें संविधान संशोधन के तहत 1992 में, और 22 हुआ था 92 में कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के तहत 2003 में। यह याद रखिएगा। अब नेक्स्ट है, ग्रामोदय बंधु मित्र पुरस्कार इनमें से किसे नहीं मिला है? तो इन तीनों लोगों को मिला है। अपना समाचार ऊपर देखिएगा, शिखा शर्मा एक्सिस बैंक से संबंधित रही हैं, तो ये ध्यान रखेंगे, इनको नहीं मिला है। अगला है 35 डेज, ये पुस्तक किसकी है? जितेंद्र दीक्षित, बहुत चर्चा में थे, ध्यान रखेंगे। Next, U E F A champions league सबसे ज्यादा बार किस टीम ने जीता है? बताया था ना, रियल मैड्रिड ने 12 बार जीता है, ध्यान रखेंगे। लिवरपूल अभी वर्तमान विजेता है, 6 बार जीता है, बार्सिलोना 5 बार जीता है, और बायर्न म्यूनिख ने कल ही बार्सिलोना को हराया है। 74 साल का रिकॉर्ड टूटा है। 1946 में इससे पहले 8-0 से बार्सिलोना इतनी बुरी तरह हारा था, ध्यान रखेंगे। अगला है क्वेश्चन, भारतीय ओलंपिक संघ ने देश के 74वें स्वतंत्रता दिवस के मौके पर किस अभियान की शुरुआत की है? वह है वन इंडिया टीम इंडिया, मैंने बताया था आपको। फिर अगला है, महेंद्र सिंह धोनी का जन्म कहाँ हुआ था? बोकारो, धनबाद, जमशेदपुर, तो यह रांची में हुआ था, ध्यान रखेंगे। अगला है, अटल बिहारी वाजपेयी कितनी बार देश के प्रधानमंत्री बने थे? एक बार, दो बार या तीन बार? दोस्तों तीन बार। एक बार उनकी 13 दिन सरकार चली थी, दूसरी बार 13 महीने, तीसरी बार उन्होंने पूरा कार्यकाल पूरा किया था, तो इसलिए तीन बार होगा। अगला है, भारत के प्रथम कार्यवाहक राष्ट्रपति कौन थे? वीवी गिरी, अभी कुछ देर पहले ही चर्चा किया था, उनकी जगह फिर कौन बना था? एम हिदायतुल्लाह बने थे। तो इस तरह से आज हम लोगों ने राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय जगत की खबरों को लिया, प्रीलिम विशेष प्रश्न जो आपके वनडे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट प्रश्नों को भी लिया, साथ साथ फैक्ट्स आज के इतिहास में और साथ साथ पॉलिटी के, खासकर राष्ट्रपति का जीके वाला पार्ट। आज संवैधानिक बिंदुओं पर हमने चर्चा नहीं की, ध्यान रखिएगा। यह इस तरह के प्रश्न भी आपके एग्जाम में आ जाते हैं। अभी बहुत सारे पॉइंट्स हैं, फैक्ट्स हैं, इनको याद रखिएगा। तो यह आशा करता हूं कि आप लोगों का आज की क्लास अच्छी लगी होगी, और अगर अच्छी लगी दोस्तों तो please like, share and subscribe. दोस्तों जैसा कि आप लोगों ने देखा होगा, आज से आपकी क्लास IBPS bank PO और Delhi police, Bihar SI, UP police SI भी, यूपीएसआई का भी आने वाला है, 9000 से अधिक पद आने वाले हैं। तो दोस्तों एकदम कमर कस लीजिए और एकदम से इस बार ध्यान रखना है कि आप लोगों को सफल होना है, कोई त्रुटियां न रह जाएं। अब हम लोग विदा लेते हैं, धन्यवाद दोस्तों।